Hello everyone, today I am going to start page number 114, Patterns with Additions. अब यहाँ हम एडिशन का पैटर्न देखेंगे। तो यहाँ देख रहे हैं नंबर को ऐड करते हैं तो कितने से इंक्रीज कर रहा है। O the sum grows by three each time. ये सम जो ग्रो कर रहा है कितने से, थ्री नंबर से, जैसा कि आप लोग यहाँ पिक्चर्स में देख रहे हैं। अब यहाँ पे ये लड़का बता रहा है कि ये सम जो है ग्रो कर रहा है कितना से, फोर, फोर से प्रत्येक में। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं टेन है फर्स्ट में ऐड करने पर, सेकेंड में ऐड करने पर फोर्टीन है, फिर थर्ड में ऐड करने पर कितना है एटीन। तो सम कितने से इंक्रीज कर रहा है, फोर से। Now you try to make such a pattern with five numbers in order. आपको ट्राई करना है फाइव नंबर से पैटर्न बनाने का और एक ऑर्डर में। तो हमने फाइव नंबर्स का एक ऑर्डर लिया, one two three four five, इसको ऐड किया तो फिफ्टीन आया। फिर two three four five six लिए, इसको ऐड किया ट्वेंटी आया। इस प्रकार से हमने आगे किया तो सभी में ऐड करने पर हम देखते हैं क्या कितने का इंक्रीज हो रहा है, फाइव का। तो कह रहा है आपको does the sum grow by five each times, तो लिखेंगे yes. Secret message, what are you doing? I am trying to read the note my friends gave me but I can not understand it. अब ये कह रही है क्या कि तुम क्या कर रहे हो, तो ये बता रहा है कि मैं कोशिश कर रहा हूँ नोट पढ़ने का जो मेरे दोस्त ने दिया है, लेकिन मैं इसे नहीं समझ सकता हूँ। तब ये कह रही है कि okay let me see, it's looks like a secret message. Okay मुझे दिखाओ, यह तो एक सीक्रेट मैसेज जैसा दिखता है। अब यामिनी इसको एक्सप्लेन कर रही है। Numbers jump, numbers have been used for letters. For example numbers को यूज किया गया किस तरह से, लेटर्स में, जैसे जे के लिए टेन, पी के लिए sixteen. So jump is equal to क्या हो जाएगा, जे के लिए टेन, यू के लिए ट्वेंटी वन, एम के लिए थर्टीन और पी के लिए क्या हो जाएगा sixteen. Complete this letters, this list of letters and number to help you. अब यहाँ कंप्लीट करना है इस लेटर को और इसके हेल्प से क्वेश्चंस का जवाब देना है। Tinu wants to write to his friend good morning, what will he write by using the same rule. आपको बताना है कि क्या रूल यूज किया गया है इसको लिखने के लिए। तो गुड मॉर्निंग का क्या हो जाएगा कोड, जी का सेवन, ओ का फिफ्टीन, फिर ओ का फिफ्टीन, डी का फोर, एम का थर्टीन, ओ का फिफ्टीन, आर का एटीन, एन का फोर्टीन, आई का नाइन, एन का फोर्टीन और जी का सेवन। ये सब आपको कोड दिए गए हैं, यानी जो लेटर्स हैं उसके नंबर दिए गए हैं।
If we change the rule and write one in place of B, three in place of D and so on, then how will write, how will we write let us dance. अब यहाँ पर रूल को चेंज कर दिया गया, यानी कि पहले ए के लिए वन होता था कोड, अब क्या होगा बी के लिए वन, यानी कि एक नंबर एक लेटर आगे बढ़ा दिया और उसका कोड एक पीछे कर दिया। तो यहाँ पर लेटेस्ट डांस के लिए कोड क्या हो जाएगा, तो एल का कोड क्या हो जाएगा इलेवन, क्योंकि एल का लेटर कितने आता है ट्वेल्व नंबर पर और उसमें एक कम कर दिया तो क्या हो जाएगा इलेवन। ई के लिए फोर, टी के लिए नाइनटीन, यू के लिए ट्वेंटी, एस के लिए एट्टीन, डी के लिए थ्री, ए के लिए जीरो, एन के लिए थर्टीन, सी के लिए टू और ई के लिए फोर। Thank you.